हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Poonam Singhrecipes और मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि होटल और रेस्टोरेंट में धनिया चिकन यानी कोरिएंडर चिकन कैसे बनाया जाता है। तो पूरी वीडियो देखिएगा step by step friends, miss ना कीजिएगा। चैनल पर नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हम बनाते हैं। तो हम ले लेंगे धनिया पत्ती डेढ़ सौ ग्राम, ये कोरिएंडर लीव्स है, और आठ दस हरी मिर्च और एक इंच से दो इंच अदरक का टुकड़ा है ये। तो ये सबको क्या करेंगे कि हम पहले इसका हमें बिल्कुल चिकना पेस्ट बना लेना है धनिया मिर्ची और अदरक का। और इसी में हम डालेंगे दही। दही की सहायता से ही हमें इसका पेस्ट बनाना है। दही हल्का खट्टा भी है तो चलेगा, वैसे कोशिश कीजिएगा आप लोग कि फ्रेश दही ही लें, क्योंकि वो फिर गर्म होता है तो थोड़ा सा खट्टा हो ही जाता है फ्रेंड्स। तो हमें करीब डेढ़ कप के अंदाज दही लेना है और इसको हम मिक्सर जार में डालकर और इसे चिकना पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से और कितना कलरफुल ग्रीन पेस्ट तैयार हो गया। धनिया पत्ती भी बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश था फ्रेंड्स। तो इसका ये पेस्ट हम बना लिए और देखिए कितना अच्छा पेस्ट तैयार हो गया। अब हम क्या करेंगे, चिकन को लेंगे। चिकन को पहले से ही हमें साफ़ करके रख देना है। आप चाहें तो इसको पहले से हल्दी, मिर्ची, नमक, अदरक, लहसुन का पेस्ट मिलाकर भी रख सकते हैं या बाद में भी आप उसको फ्राई के समय डाल सकते हैं। तो यहाँ हम चार से पाँच बड़ा प्याज काट लिए हैं। हरी मिर्च जो दिखाए थे वो हम काट लिए हैं दो दो टुकड़ों में। और इधर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा जीरा, साबुत जीरा है ये। और इसी में हम डाल देंगे चार हरी इलायची कूटकर और आठ दस काला मरीच जो होता है और चार पांच लौंग हम डाल दिए। और इसी में हम डाल देंगे सारी मिर्ची को और इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, चला चला कर अच्छी तरह से। बिल्कुल ड्राई नहीं करना है गोल्डन ब्राउन, लेकिन हाँ थोड़ा सा इसे हमें भून लेना है ताकि ये सॉफ्ट और ट्रांसलूसेंट दिखने में लगे। ढक ढक कर इसे हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो अब हम यहाँ डालेंगे चिकन।
देखिए, चिकन भी बिल्कुल ड्राई है। चिकन डालकर इसे हम मिला लेंगे प्याज के साथ अच्छी तरह से और इसे हम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे ताकि चिकन भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए। इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। देखिए, पानी भी रिलीज कर दिया है प्याज और चिकन दोनों। और इसे बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें भुनना है, तेज आंच नहीं करना है और हमेशा चलाते रहना है। अब यहाँ पर हम डालेंगे नमक। आप स्वाद के अनुसार अपने नमक का यूज करें। और इसी में हम दो चम्मच डालेंगे रिफाइंड फ्लोर, क्योंकि हम यहाँ प्याज पीस कर नहीं डाल रहे हैं, न टमाटर पीस कर डाल रहे हैं कि ग्रेवी में थिकनेस आए। तो यहाँ हम रिफाइंड फ्लोर का यूज कर रहे हैं फ्रेंड्स। और इसे भी चला देंगे मिलाकर अच्छी तरह से। अब हम डालेंगे हल्दी, हमें थोड़ा ही डालना है और थोड़ा सा ही डालेंगे हम इसमें धनिया पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे जीरा पाउडर और नाम मात्र का आधा चम्मच हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। क्योंकि हमें ग्रीन कलर में चिकन को रखना है तो इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च भी नहीं डालेंगे और पिसी हुई लाल मिर्च भी हम कम उपयोग करेंगे। थोड़ा जिनको तीखा चटपटा अच्छा लगता है वो लाल मिर्च डाल सकते हैं, अन्यथा हरी मिर्च से भी अच्छा स्वाद आता है और चटपटा भी लगता है। अब यहाँ हम धनिया, मिर्ची और दही का जो पेस्ट बनाए थे उसको डालेंगे और इसे हम चला चला कर अच्छी तरह से मिला लेंगे। चिपकना नहीं चाहिए तली में। अब देखिए करीब 75% जो है चिकन पक चुका है। आपको ग्रेवी अगर थोड़ा ज़्यादा रखना हो तो आप पानी और मिला सकते हैं। वैसे ये रोटी पूड़ी पराठा के साथ खाने के लिए इसका थिकनेस जो है ग्रेवी का बिल्कुल अच्छा है फ्रेंड्स, लेकिन चावल के साथ आपको खाना हो तो आप इसमें थोड़ा सा ग्रेवी के लिए पानी मिला सकते हैं। यहाँ पर देखिए हम डाल दिए सारा धनिया। पानी का यूज हम बहुत कम किए थे।
जो पानी रिलीज़ किया चिकन और प्याज, उसी में हमारा चिकन पक गया है। और धनिया के साथ जो उसका हम जार धोकर डाले थे, बस उतना ही हाफ़ बोल के करीब हम इसमें पानी डाले हैं। तो हमारा चिकन जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। देखिए, ऊपर से रिलीज़ भी किया है। आपको अगर स्मोकी फ्लेवर देना हो तो वुडन कोयला से आप स्मोकी फ्लेवर दे सकते हैं। लास्ट में हम डालेंगे लेमन। एक नींबू का जूस है ये, थोड़ा सा चटपटा खट्टा खट्टा स्वाद आने के लिए, क्योंकि कोरिएंडर चिकन में हल्का दही और नींबू का स्वाद आता है धनिया पत्ती के साथ, तो बहुत ही लाजवाब लगता है फ्रेंड्स, और बना भी था लाजवाब। तो चलिए अब सर्व करेंगे आप सबके लिए। तो एक प्लेट लिए हैं हम सर्विंग प्लेट, और पहले ग्रेवी हम फैला लेंगे प्लेट में। देखिए कितना सुंदर कलर आया है निखर कर चिकन का। और हम डालें चिकन लेग पीस। फ्रेंड्स, आप लोग को और कौन कौन सी रेसिपी चाहिए हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक डन कमेंट के साथ फ्रेंड्स, और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूरी है। ऊपर से हम धनिया पत्ती के साथ सर्व कर देंगे और थोड़ा सा हम डाल देंगे अदरक का स्लाइस उसके ऊपर से। तो पूरी वीडियो देखने के लिए दिल से आप सबका धन्यवाद। खाते रहिए, खिलाते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching. Have a nice day friends. फिर मिलेंगे एक अलग और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care. Subscribe to my channel. Thanks for watching.